सब्सक्राइब करें मेडिकल गुरुजी चैनल को और साथ ही दबाये बेल आइकन को ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो अब दोस्तों आप सभी का मेडिकल गुरुजी के एक फ्रस अपिसोर में मेरा नाम है नीरवन आज के ये वीडियो में हम बात करने वाला है अब यह क्या है क्या है क्यों परफॉ option की आजाता है सारी चीज़े आपको ये वीडियो में बताने वाला हूं हो सके तो यहाँ पे वीडियो को अन्ति तक जरूर से देखे यहां पर आज यह टेस्ट की मैं सारे इंफोमेशन आपको देने वाला हूं यहां पर वीडियो को आगे बढ़ा हूं उससे पहले अगर आप मेडिकल गुरुई चार में नए हो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन लेकर का उसे प्रेस कर है उसके बारे में थोड़ी information सबसे पहले मैं आपको देता हूं जैसे कोई एक normal blood test perform होता है वैसे ही यह test को perform किया जाता है हाथ के कोई हिससे से यहां से यहां से या फिर joint से blood sample collect किया जाता है और फिर उसे lab में बेजा जाता है यहां पेशन का काम जो हो खतम हो जाता है पेश cytosite sedimentation rate दोस्तो हमारा जो blood है उसके अंदर red blood cell होता है white blood cell होता है plasma होता है तो यहां पे यह जो red blood cell है total blood जो है उसे एक pipette कह सकते हो या फिर कह सकते हो एक flask छोटी से tube में भी या जाता है उसके बार most of them वह tube होती है tube में blood sample लिया जाता है जैसे blood sample लिया जाता है वो जो red blood cell हो वो कितना है वो यह test से basically पता चलता है यह पता चलता है कि red blood cell को नीचे बैटने में कितना समय लगता है मान लिजे यह एक safer range है अगर उसे ज्यादा लग रहा है तो भी problem है अगर उसे कम लग रहा है तो भी problem patient को हो सकती है अब यह एक ऐसा test है जिसके business पर यह नहीं कहा जा सक है कोई तो पता चल जाएगा वहां पर infection है या नहीं लेकिन यहां पर आपको result मिलेगा उसके business पर यह नहीं कह सकते कि यही problem को क्यों multiple चीज़े हो सकती है आगे कुछ एक example में आपको दूंगा तो यहां पर basically मान लिजे वो safe range से बहुत ज्यादा है यह सार बहुत ज्यादा ह इसका आसान बास में क्या मतलम निकलता है कि जो रेट बिलर सहर है उसे बैठने में ज्यादा समय लग रहा है नीचे बैठने में अगर ऐसा है तो बोडी में कहीं पर inflammation का problem है सुझाव है वह arthritis की वज़ा से हो सकता है वह infection की वज़ा से हो सकता है और काफी सारे ऐसे problems है इसके नहीं है फिर भी करवाते हो तो अगर थोड़ा कम जादा आता है तो इतना ज्यादा major कह सकते है कि रिस्क नहीं है maternity life में भी यह बढ़ता है कम होता है तो वह इतना risk matter नहीं है लेकिन अगर बहुत ज्यादा आ रहा है तो arthritis, inflammation या फिर आप कह सकते हो कि कोई infection जैसे problem हो सकती ह अब उसके लिए further diagnosis करने पड़ सकते है तो यह सारी बाते होगे ESI test के बारे में अब जो final है चीज की यह test कैसे perform होता है क्योंकि अब ऐसा तो होगा नहीं कि कोई tube को ऐसे पकड़ के खड़ा रहेगा कि हाँ यह बैठे दिखता रहेगा वसे ऐसा तो बिलकुल नहीं होगा त इंफ्रारेट वेवस पे काम करता है ट्यूप को अंदर रख दिया जाता है वहां से इंफ्रारेट पास होते रहते हैं और वहां पर डिटेक्ट हो जाता है कि कब exactly red blood से नीचे बैठा है वहां पर millisecond में capture करता है तो वहां पर error के चांस से बहुत जादा कम रहता है तो इस त सकते हैं कब भी हो सकते डिपेंड करता है आप कहां पर टेस्ट को perform करवा रहे हो यह सारी बाते जो मैंने आपको बता है यह सारी टेस्ट के बारे में erythrocyte sedimentation rate अगर आपको यह सारी information पसंद आई है अगर आपको लगता है कि आज आपने कुछ नया सीखा एक लाइक जरू कर दो